नमस्कार टेली डियो जारकंड में स्वागत है आपका मैं हो इम्तियाज अंसारी प्रसुत है समाचार कांडी सेतो गाउं में बिजली की लचर बिवस्था से अंधेरे में रहने पर बीवस हैं वहां के ग्रामिन कांडी प्रखंड से हमारे संबादाता विकास कुमार सिंग की रिपोर्ट कांडी प्रखंड छेतर अंतरगत सेतो गाउं के ट्रांसफर्मन में तेल नहीं होने की वज़ा से उक्त गाउं में लगबग एक माह से बिजली बाधित है ग्रामिन लोग बिजली की लचर विवस्था से परिसान हो गए हैं खस्ताहाल बिजली से वो भोकताओं को भारी फजिहत का सामना करना पड़ रहा है ग्रामिनों का कहना है कि उक्त समस्या को लेकर कांडी बिजली ग्रीड में बहुत वार सिकायत की गई लेकिन विभाग के अधिकारियों के द्वारा कोई साकारात्मक पहल अभी तक नहीं किया गया वो भोकता बताते हैं कि विधुत विभाग ने यदि अबिलम समस्या को दूर नहीं किया तो भोकताओं को राहत नहीं दी तो जन आंदोलन का विगुल फूक दिया जाएगा सुचना पाकर युवा समाज से भी दिनेस कुमार ने बुद्वार को मौके पर पहुचकर ग्रामिनों को आसवासन देते हुए कहा कि एक सब्ता के अंदर ट्रांसफर्मर में तेल डलबा कर सेतो गाओं को फिर उजाला करने का भरपूर कोशिस करूँगा इस मौके पर ग्रामिन ललू राम, रामजी बैठा, जहुर अंसारी, सुनिल बैठा, अनुप बैठा, कमलेस बैठा, इस्लाम अंसारी, सिराजुदीन, अंसारी के साथ-साथ कई अन्य लोग उपस्तित थे ललू बैठा है, राम सेतो, थाटुमा कला कोला सेतो के निवासी हैं, और यहाँ बिल्ली अटासफर्मर में तेल नहीं रहने के कारण, हम लोग को अंधेरा में रह रहे हैं, तोटल गाओं के आदमी दिकत में हैं, इसलिए बिल्ली विभाग पदाधिकारी से नियोजन आग रह कर रहा हूं कि आप इरपिया यहाँ तेल जलवा में और आकर यहाँ मिश्टिरी को बोला कर चेक करके शुरू करा दें अश्कार, मेरा नाम दिनेश कुमार हुगा, आज हम घटावगा पंचायत के सेतो ग्राम में आय हुए हैं, यहाँ की लोगों की समस्या है बिजली, बिजली क्या समस्या है, यहाँ तो टेस्फार्मा तो है, लेकिन इसमें तेल नहीं रहने के कारण, पूरे गाओं अंधेर जाए, और मैं गाओं को भी अस्वासन, पूरे गंता को अस्वासन देता हूँ कि एक हफ्ते में यहाँ बिजली तेल डाला जाएगा, बिजली उपलप्स कराई जाएगी,